आमूल पालेकर बॉलिवुड के एक ऐसे आक्टर हैं जो अपनी सिंप्लिसिटी और अपनी बॉई नेक्स डॉर की इमिज की वजह से जाने पहचाने जाते हैं। आमूल पालेकर ने जिन फिल्म्स में काम किया उन फिल्मों से उस समय का यूवा डिरेक्ट कनेक्ट हुआ। आमूल पालेकर यूँ तो अपने आप में एक जानी मानी परसनालिटी हैं। लेकिन बॉलिवुड के दूसरे सिलेबरिटीज की तरह वो बॉलिवुड की चमक दमक से दूर ही रहते हैं। आज के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि बॉलिवुड के इस आम इनसान की भूमिका में सबसे ज्यादा फिट यानि आमूल पालेकर की जिन्दगी में परसनल रिलेशनशिप्स में आई प्रॉब्लम और फिर उन्होंने अपनी पहली वाइफ को तलाग दे कर दोनों की मुलाकात हुई लेकिन उसके बाद इन दोनों को एक दूसरे का साथ इतना पसंद आया कि इनके बीच में अच्छी दोस्ती कायम हो गई ये वो दौर था जब चित्रा अपनी जिन्दगी और अपने करियर में पीक पर थी आक्टिंग का उन्हें हमेशा से शौक था और वो थेटर किया करती थी लेकिन ये वो ही समय था जब आमोल पालेकर अपने करियर के डिसिजिन को लेकर थोड़े से कनफ्यूस्ड थे क्योंकि आमोल पालेकर ने अपने करियर की शुरुआत एस अपने पेंटिंग के करियर के दोरान उन्होंने कुछ सोलो एक्जिविशन्स के साथ-साथ ग्रूप एक्जिविशन्स में भी पार्टिसपेट किया था ये वही दौर था जब आमोल पालेकर पेंटर होने के साथ साथ एक बैंक में नौकरी भी किया करते थे लेकिन क्योंकि वो चित्रा को पसंद किया करते थे और चित्रा आक्टिंग के अपने करियर में आगे बढ़ रही थी तो उस दौरान आमोल और चित्रा की मुलाकात अक्सर चित्रा की रिहर्सल्स के दौरान हुआ करती थी ये वो दौर था जब आमोल पालेकर अपने लिए एक सही करियर की तलाश में थे तो वहीं दूसरी दरफ चित्रा अपने करियर में पूरी दरह से सक्सेस्फुल थी एक दिन कुछ ऐसा हुआ जिसकी वजह से आमोल पालेकर का करियर पूरी तरह से बदल गया। और ये वो दिन था जब फेमस थेटर आक्टर और डिरेक्टर सत्यदेव दुबे की नजर आमोल पालेकर पर पड़ी। चित्रा की प्ले की रिहर्सल के दोरान उन्होंने आमोल पालेकर को नोटिस किया। उस समय आमोल पालेकर के करियर में जो चेंज आया, उसके पीछे बहुत बड़ा हाथ चित्रा पालेकर का था। वो चित्रा ही थी जिन्होंने आमोल को वो confidence और वो encouragement दिया। जिसकी वचह से आमौल पालेकर ने आक्टिंग में अपने करीयर को आज माने का डिसिजन लिया और उसके बाद सन उननीस सठसट में आमौल पालेकर ने अपने पहले प्ले में काम करना शूरू किया उनका पहला ही प्लेज जबरदस्ट सक्सेस्फुल रहा और 1960 तक आमोल पाले कर एक जानी मानी थेटर परसिनालिटी बन चुके थे ये वही साल था जब आमोल और चितरा ने अपनी दोस्ती को एक कदम आगे बढ़ाने का फैसला लिया और एक दूसरे से शादी करने का फैसला लिया इसके बाद आमोल और चितरा एक दूसरे के साथ एक खुशनुमा शादी शुदा जिन्दी की जीते रहे तीस साल तक वो एक दूसरे के साथ रहे शादी के तीस साल के दौरान आमूल और चित्रा ने एक दूसरे के साथ कई सारी फिल्मों और प्लेज में काम किया आमूल और चित्रा की एक खुबसूरत बेटी शलमरी पाले कर 1980 में पैदा हुई जो आज आस्ट्रेलिया में रहती है कोई इस बात का अंदाजा भी नहीं लगा सकता था कि आमूल और चित्रा की खुशनुमा शादी शुदा जिन्दीगी में कभी कोई प्रॉब्लम भी आ सकती है और वो भी शादी के तीस साल बाद लिकिन ऐसा हुआ साल 1990 में आमूल और चित्रा की शादी शुदा जिन्दीगी में एक रफ पाच आया और फिर इस बात पर ज्यादा रियाक्ट न करते हुए आमूल ने एक बार सिर्फ एक ही बात कही और वो ये कि शायद कहीं कुछ कमी रह गई शादी के तीस साल गुजर जाने के बाद जनरली जिन लोगों की शादी शुदा जिन्दीगी में शुरुआत में प्रॉब्लम आती है उनकी लाइफ स्टेबल हो जाती है लेकिन आमूल पालेकर और चित्रा की जिन्दीगी में इसके बिलकुल उलट हुआ शादी के तीस साल बाद उनकी शादी शुदा जिन्दीगी में प्रॉब्लम जानी शुरू हुई और उसके बाद इन दोनों ने ही अपनी मचॉरिटी का एक्जामपल देते हुए एक दूसरे से अलग होने का फैसला लिया अपनी शादी शुदा जिन्दीगी के रफ पैच से चित्रा इतनी जादा परिशान थी कि उन्होंने एक बार कहा था कि इस डाइवोस की वज़ह से वो काफी डिस्टर्ब्ड है आखिरकार वो दुनों एक दूसरे के साथ सालूं से थे अपनी फैल्ड मैरिज को लेकर चित्रा पालेकर ने एक बार कहा था कि जब कोई इतनी पुरानी असोसियेशन तूटती है तो डेफिनिटली इसकी वज़ह से काफी दुख और दर्द छेलने पड़ते हैं लेकिन मैं आगे बढ़ चुके हूँ और अब पीछे मुड़कर नहीं देखना चाहती चित्रा पालेकर ने यूं तो आमूल पालेकर से तलाख ले लिया लेकिन उसके बावजूद भी उन्होंने आमूल का सरनेम अपने नाम के साथ हमेशा जोड़े रखा लेकिन वो अपनी जिन्दगी में आगे पढ़ती रही और अपने करियर में अस असक्सेस्फुल फिल्मेकर और अक्टर काम करती रही चित्रा आज भी सिनिमा और थियेटर की जिन्दगी में व्यस्त हैं और आज भी सिनिमा और थियेटर को लेकर आक्टिव रहती हैं वहीं दूसरी तरफ जब आमोल पालेकर अपने शुरुवाती करियर में स्ट्रगल कर रहे थे और अपने लिए सही करियर का चुनाव नहीं कर पा रहे थे तो उस वाकिये को लेकर एक बार आमोल पालेकर ने अपनी पहली पतनी चित्रा पालेकर को लेकर ये कहा था कि मैं as an artist struggle कर रहा था और मेरे पास कुछ खास नहीं था लेकिन वो चित्रा का ही विश्वास था जो मैं creatively आगे बढ़ पाया चित्रा पालेकर के साथ अपनी जिंदिगी के कई खुपसूरत साल बिताने के बाद आमूल पालेकर भी जिंदिगी में आगे बढ़े और उसके बाद उन्होंने साल 2001 में अपने लिचुनी एक नई लाइफ पार्टनर और इस लाइफ पार्टनर का नाम था संधिया गोखले ऐसा कहा जाता है कि आमूल पालेकर को संधिया गोखले से महबबत हो गई थी जोके उस जमाने की स्क्रीन प्ले राइटर थी आक्चिली में संधिया गोखले बाई प्रोफेशन एक लॉयर थी जो पहले यूएस में काम करती थी लेकिन दस साल तक यूएस में काम करने के बाद उन्होंने इंडिया वापस लोटने का प्लान किया और फिर जब वो इंडिया वापस लोटी तो उन्होंने अपने दूसरे करियर की शुरुआद as a screen play writer की संधिया गोखले ने आमूल पालेकर की कई सारी films के लिए screen play भी लिखा और आमूल पालेकर हमेशा संधिया से impressed रहते थे और वो हमेशा उन्हें एक multifaceted personality मानते थे इन दोनों की भी एक बेटी है जिसका नाम है समीह पालेकर जो अपनी मा संधिया पालेकर की तरहा आज की डेट में एक successful lawyer है अपनी दूसरी पतनी संधिया गोखले को लेकर आमूल पालेकर ने एक बार कहा था कि मेरी पतनी और पार्टनर के तौर पर संधिया एक पतनी और पार्टनर के तौर पर संधिया का मेरी जिन्दीगी में होना मेरी creativity का बढ़ना ही है संधिया ना सिर्फ rational और objective है बल्कि वो extremely creative भी हैं आमूल पालेकर के बॉलिवोड करियर के 50 सालों के दौरान उनका नाम कभी भी किसी आक्टरस के साथ नहीं जुड़ा बहुत सारे लोग अभी तक ये ही मानते होंगे कि आमूल पालेकर एक आम इनसान की तरह अपनी एक ही शादी शुदा जिन्दगी में खुश है लेकिन सच्चाए कुछ और है बॉलिवोड की रंगीन दुनिया की तरह आमूल पालेकर की जिन्दगी में भी प्यार की दस तक दो बार हुई जहां तक आमूल और संधिया की रिश्टे की बात है तो आमूल और संधिया आज भी एक दूसरे के साथ हैं और एक सकसेस्फुल मैरिड लाइफ लीट कर रहे हैं लेकिन अगर उनकी पहली पतनी की बात करें, तो वो आज भी अपनी पहली पतनी के साथ एक प्रोफेशनल रिष्टे में हैं और अपनी पहली पतनी चित्रा से हुई बेटी का भी खुब ख्याल रखते हैं। तो ये थी बॉलिवूड अक्टर आमोल पालेकर की शादी शुदा जिन्दगी से जुड़ी हुई एक एक्स्ट्रीमली अननोन स्टोरी। वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे ज्यादा से ज्यादा शेर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, पेज को लाइक कीजिए और इसी तरह से हमारे साथ जुड़ते चले जाएए। बहुत शल्द एक और नए वीडियो के साथ होगे आपसे दो बारा मुलाखात। तब तक के लिए बाबाई।